hii friends, आप देख रहे हैं VS Astrology. मैं gaurav आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं VS Astrology में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे mars in 4th house, मंगल आपकी कुंडली के चौथे घर या चौथे भाव में होंगे तो क्या फल देंगे। दोस्तों, लेसन की शुरुआत करने से पहले कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। पहली बात, मंगल के किसी भी निष्कर्ष पर पहुंचने से पहले मंगल का जो भी रिजल्ट रहा, मंगल का जो भी परिणाम होगा, उसके अनुपात पर पहुंचने से पहले उसकी डिग्री देख लें। यदि मंगल या कोई भी ग्रह हो उसकी डिग्री 10 से नीचे या 20 के ऊपर होती है तो वो अपने ज़्यादा फल देने के काबिल नहीं रह जाते, अपने कम फल देते हैं, चाहे वो उनके अच्छे फल दे रहे हों या चाहे बुरे फल दे रहे हों, वो कम देंगे। 10 से लेकर 20 तक की डिग्री में ही कोई भी ग्रह अपने ज़्यादा फल देते हैं, चाहे वो अच्छे फल दें चाहे बुरे फल दें, ज़्यादा फल देते हैं। तो मंगल की डिग्री ज़रूर देख लें। दूसरी बात दोस्तों कि मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं, चौथी, सातवीं और आठवीं। यदि आप जानना चाहते हैं कि दृष्टियां क्या होती है तो इस चैनल की playlist astrology lesson in Hindi में जाए, फर्स्ट वीडियोस देखें, आपको एक बेसिक जानकारी मिल जाएगी। अगली बात दोस्तों ये कि मंगल जब चौथे घर में होते हैं तो सामान्यतः व्यक्ति को मांगलिक माना जाता है। हालांकि इसके कुछ कैंसिलेशन पॉइंट हैं, लेकिन फिर भी नॉर्मली व्यक्ति मांगलिक होता है। इसलिए जब भी व्यक्ति का विवाह हो, उसकी शादी के बारे में जब सोचा जाए, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, तो उसके लिए मांगलिक लड़का या लड़की ज़रूर देखना चाहिए, ये अनिवार्य होता है। तो चौथे घर में यदि आ, किसी भी व्यक्ति की कुंडली में मंगल है तो वो व्यक्ति नॉर्मली मांगलिक माना जाता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगली बात दोस्तों ये कि जब चौथे घर में मंगल होते हैं तो वो अपनी दृष्टि दसवें और ग्यारहवें घर में डालते हैं। चूंकि दसवां घर नौकरी व्यवसाय का घर भी माना जाता है, इसलिए अधिकतर व्यक्ति मिलिट्री में जाता है, पुलिस में जाता है या ऐसे वर्क करता है जो साहसी वर्क हो। तो अधिकतर ये देखा गया है कि जब चौथे, माफ़ कीजिएगा, दसवें घर में जब मंगल की दृष्टि हो या फिर मंगल का प्रभाव हो तो व्यक्ति इस तरह के साहसी कार्य करता है। तो ये बात हो गई दोस्तों। अगली बात ये कि मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ कि आप देश के, भारत देश के कोने-कोने से ही नहीं बल्कि भारत देश के बाहर से भी USA, Africa, Australia, Dubai, Japan, China, अलग-अलग जगहों से मुझ-, मुझे कॉल करते हैं और मुझ पर इतना विश्वास करते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस मुझसे करवाते हैं और फिर बाद में आप फीडबैक भी देते हैं कि मैंने जो कहा वो सही हुआ, तो मुझे एक कॉन्फिडेंस आता है और इस जो आपके विश्वास है इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। और इसीलिए मैं यहाँ पर स्क्रीन में नीचे अपना नंबर दे रहा हूँ कि यदि आप मुझसे अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल मुझे कॉल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब अपने लेसन की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मंगल चौथे घर में अलग-अलग राशियों के साथ, अलग-अलग नंबर्स के साथ होंगे तो वो क्या फल देंगे।
चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि मंगल चौथे घर में किन राशियों के साथ अच्छे और किन राशियों या नंबर्स के साथ बुरे फल देंगे। दोस्तों, अच्छे फल की बात करते हैं, नोट कर लीजिए। मंगल जब चौथे घर में एक नंबर के साथ हो या मेष राशि के साथ हो, तीन नंबर के साथ या मिथुन राशि के साथ हो, सात नंबर या तुला राशि के साथ हो, आठ नंबर या वृश्चिक राशि के साथ हो, ग्यारह नंबर या कुंभ राशि के साथ और बारह नंबर या मीन राशि के साथ यदि मंगल होंगे चौथे घर में तो वो अच्छे फल देते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि बुरे फल मंगल किन राशियों के साथ देते हैं। जो कि बची हुई राशियां हैं उनके साथ बुरे फल देंगे। कौन-कौन सी राशियां हैं? दो नंबर या वृषभ राशि के साथ मंगल बुरे फल देंगे, चार नंबर या कर्क राशि के साथ मंगल बुरे फल देंगे, पांच नंबर या फिर सिंह राशि के साथ मंगल बुरे फल देंगे, छह नंबर या फिर कन्या राशि के साथ मंगल बुरे फल देंगे और नौ नंबर या धनु राशि के साथ भी मंगल बुरे फल देंगे। चूंकि दस नंबर के साथ मंगल उच्च के माने जाते हैं, लेकिन ये जो कुंडली बनती है जब मंगल दस नंबर के साथ चौथे घर में होते हैं तो ये जो कुंडली बनती है ये तुला लग्न की कुंडली बनती है और तुला लग्न की कुंडली में मंगल मारक ग्रह माने जाते हैं। इसलिए मंगल यदि उच्च के भी होते हैं, दस नंबर के साथ भी होते हैं, तो भी यहाँ पर अच्छे फल नहीं देते। चूंकि मारक ग्रह है कुंडली के तो अच्छे फल देने के काबिल मंगल नहीं रह जाते। तो दोस्तों आ, ये मैंने आपको बताया कि मंगल किन राशियों के साथ अच्छे, किन राशियों के साथ बुरे फल देंगे। अब दोस्तों हम चर्चा कर लेते हैं कि क्या अच्छे और क्या बुरे फल देंगे। एक बार और एक बात और दोस्तों मैं बता दूं कि मंगल चार नंबर के साथ नीच के माने जाते हैं, तो यदि चार नंबर के साथ है तो बहुत ज़्यादा बुरा फल देंगे। उसका उपाय करना भी आपको बेहद ज़रूरी है, जो उपाय मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। एक बात और दोस्तों कि मंगल दो नंबर के साथ, चूंकि मंगल दो नंबर के साथ आपके नौकरी व्यवसाय में आपके लाभ, आय, इनकम को लेकर के अच्छे फल देंगे, लेकिन आपकी माता, भूमि, गाड़ी, वाहन को लेकर बुरे फल देंगे। तो दो नंबर के साथ पूरे बुरे फल नहीं होंगे, पूरे अच्छे फल भी नहीं होंगे। कामकाज और आय, इनकम को लेकर अच्छे फल होंगे अपनी महादशा अंतर्दशा में, और माता, भूमि, गाड़ी, वाहन को लेकर के बुरे फल होंगे। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्या अच्छे और क्या बुरे फल होंगे। दोस्तों अच्छे फलों की पहला चर्चा कर लेते हैं। चूंकि मंगल चौथे घर में यदि होंगे तो आ, मंगल की महादशा या अंतर्दशा व्यक्ति को चल रही होगी तो व्यक्ति की माता से अच्छी बनेगी, माता से व्यक्ति आ, को बहुत लाभ रहेगा।
यदि व्यक्ति मक, आ, मकान, भूमि, गाड़ी, वाहन खरीदना चाहता है, बनाना चाहता है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में, तो बिल्कुल आसानी से खरीद पाता है, आसानी से बना पाता है। जब मंगल यहाँ से अपनी दृष्टि सातवें घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड भी पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। व्यक्ति आ, की यदि ऑलरेडी मैरिज हो चुकी है तो यहाँ पर मैरिज लाइफ पार्टनर को लेकर के भी व्यक्ति खुश रहता है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। लेकिन दोस्तों एक बात का विशेष ध्यान रखें, जैसा मैंने पहले कहा कि चूंकि चौथे घर में मंगल यदि व्यक्ति का होता है तो व्यक्ति मांगलिक माना जाता है। तो यदि व्यक्ति का लाइफ पार्टनर मांगलिक नहीं है या व्यक्ति का मंगल कैंसिल नहीं है तो यहाँ पर अपने लाइफ पार्टनर को लेकर के कुछ ना कुछ दिक्कतें परेशानी ज़रूर हो सकती है, चाहे मंगल कितना भी अच्छा व्यक्ति का बैठा हो। लाइफ पार्टनर से व्यक्ति की दूरी भी हो सकती है, वियोग हो सकता है। तो शादी के वक्त ये ज़रूर मंगल का मिलान ज़रूर करें। दोस्तों जब मंगल अपनी दृष्टि दसवें घर में डालते हैं तो जैसा मैंने कहा कि व्यक्ति के मिलिट्री में जाने के चांसेस होते हैं, आर्मी में जाने के चांसेस होते हैं, पुलिस में जाने के चांसेस होते हैं, या फिर किसी भी तरह का जो साहसी वर्क होता है, साहसी कार्य होता है, उसमें जाने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, गवर्नमेंट जॉब करने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। जब मंगल अपनी दृष्टि ग्यारहवें घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड भी पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। मंगल की महादशा अंतर्दशा में व्यक्ति की आय जो होती है, इनकम जो होती है, वो प्रॉपर बनी रहती है। यदि व्यक्ति बिजनेस भी करता है तो बिल्कुल आसानी से वो ऊंचाइयां पा लेता है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। तो मंगल की महादशा अंतर्दशा उसके लिए अच्छी हो जाती है। अब इसी के विपरीत मंगल बुरे फल क्या देंगे? चूंकि मंगल चौथे घर में बैठे हैं तो माता से कुछ न कुछ दिक्कतें परेशानी व्यक्ति को चलती रहेगी। मकान, भूमि, गाड़ी, वाहन व्यक्ति बनाना चाहता है, खरीदना चाहता है तो मंगल की महादशा या अंतर्दशा में नहीं खरीद पाएगा, या खरीदेगा भी तो उसे डीले होगा या परेशानियां आएंगी। जब मंगल अपनी दृष्टि चौथे घर में, माफ कीजिएगा, सातवें घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड, रिलेटेड भी नेगेटिव रिजल्ट मिलता है। व्यक्ति का लाइफ पार्टनर जो है उससे कुछ ना कुछ दिक्कतें परेशानी व्यक्ति को चलती रहती है मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। यदि व्यक्ति ने पार्टनरशिप में बिजनेस ओपन किया है तो वहां पर भी कुछ ना कुछ दिक्कतें परेशानी चलती है। तो यदि ऐसा है तो व्यक्ति को मंगल की महादशा या अंतर्दशा में पार्टनरशिप में बिजनेस बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं करना चाहिए। जब मंगल अपनी दृष्टि दसवें घर में डालते हैं तो यहाँ से रिलेटेड भी नेगेटिव रिजल्ट मिलता है। ये तो ज़रूर चांसेस बन जाते हैं कि व्यक्ति आर्मी में जाता है, पुलिस में जाता है, साहसी कार्य करता है, लेकिन वहाँ पर हो सकता है कि उसका मन नहीं लगता है या फिर वहाँ से वो छोड़ने की कोशिश करता है। नौकरी यदि करता भी है, इस तरह का कोई गवर्नमेंट जॉब भी करता है या प्राइवेट जॉब भी करता है तो उसे छोड़ने का मन करता है, उतना सक्सेस नहीं हो पाता।
यदि व्यवसाय भी व्यक्ति करता है तो वहां पर भी उतना सक्सेस नहीं हो पाता मंगल की महादशा या अंतर्दशा में। जब मंगल अपनी दृष्टि ग्यारहवें घर में डालते हैं तो व्यक्ति की आय में कुछ ना कुछ दिक्कतें परेशानी आती है, इनकम में कुछ ना कुछ दिक्कतें परेशानी आती है, फ्लक्चुएशन एक बना रहता है। तो इस तरह मंगल अपने नेगेटिव रिजल्ट देते हैं। दोस्तों, जो नेगेटिव रिजल्ट देते हैं उन्हें कम करने का आ, मैं आपको उपाय भी बता देता हूं। यदि मंगल चार नंबर के साथ है तो चूंकि नीच के माने जाते हैं तो यहां पर तो आपको जरूर मंगल का उपाय करना चाहिए। क्या उपाय करना चाहिए? मंगल का मैं एक मंत्र दे रहा हूं दोस्तों, ओम अंग अंगारकाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः। इस मंत्र की रोज एक माला का जप आप जरूर करें। यदि चार नंबर के साथ है चौथे घर में तो तो जरूर करें इस मंत्र की एक माला का जप रोज। और यदि आपको मंगल की महादशा या अंतर्दशा चल रही है तब तो आपको करना ही चाहिए। तो आपके जो ये बुरे फल मंगल देवता दे रहे हैं इनमें कमी आएगी। हालांकि मंगल देवता बहुत अच्छे नहीं हो जाएंगे, आपको बहुत अच्छा फल देने, देने के काबिल नहीं हो जाएंगे, लेकिन जो बुरा फल दे रहे हैं वो बिल्कुल कम देंगे या फिर नहीं देंगे। तो बिल्कुल श्रद्धा के साथ इस मंत्र का जाप आप जरूर करें। चलिए दोस्तों, यह हमने बात की कि मंगल चौथे घर में एक से लेकर बारह नंबर या मेष से लेकर मीन राशि के साथ होंगे तो क्या फल देंगे। दोस्तों, मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप इसी तरह एस्ट्रोलॉजी या ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल की playlist astrology lesson in Hindi में जाएं, वहां पर वीडियोस देखें। वहां पर हम समय-समय पर step by step videos upload करते रहते हैं, जहां जाकर आप एस्ट्रोलॉजी या ज्योतिष सीख सकते हैं। यदि आप अपने राशिफल भी जानना चाहते हैं तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.